आदिपुरुष के टीजर पर देश भर में और देश के बाहर भी चर्चा है, विवाद है, हंगामा है, बवाल है। तमाम लोगों ने अपने अपने ढंग से आपत्तियाँ जताई हैं। किसी की आपत्ति इस बात पर है कि रावण का जो चरित्र है टीजर में, उसका चेहरा, मोहरा और उसकी जो भाव भंगिमा है, जिसको आप लुक्स कह सकते हैं अंग्रेजी में, वो भारत के मन में जो रावण का चित्र है, जिन लोगों को देखा नहीं गया, जो मिथकीय चरित्र हैं, उनके चित्र मन में होते हैं। कृष्ण को किसी ने देखा नहीं, लेकिन एक कृष्ण का एक चित्र है जो भारत के भाव मन में स्थापित है। उसके विरुद्ध कोई भी जाएगा तो विरोध होगा। वैसे रावण का भी एक चित्र भारत के मन में अंकित है हजारों साल से। अब ये खिलजी, तैमूर और चंगेज से जो मिलता जुलता अरबी योद्धा, अरबी आक्रांता जैसा जो भाव मुद्रा है, वो विश्वश्रवा के पुत्र रावण का जो चित्र है भारत के मन में, उससे मेल नहीं खा रहा। क्योंकि ये रावण पैदा कहां हुआ? गौतम बुद्ध नगर के बिसरख इलाके में, यही विश्वश्रवा का आश्रम था, ठीक। तो यहां का डीएनए, अगर मैं इस बहस में भी उलझूं, हालांकि मेरा इसमें उलझने का के लिए मैं बहस नहीं लेके आया, तो यहां के व्यक्ति का डीएनए अरब के व्यक्ति के डीएनए से तो मैच नहीं कर सकता। यह है ना सवाल। अगर कहानी पे भरोसा करें तो आप ऐसा क्यों लाए, और ये कैसा, इसके बाल की कटाई कैसे कर दी बताइए, ट्रिमर लगा दिया, तो वो मूर्ति दर की। दूसरा, एक कुछ लोगों की आपत्ति मारुति नंदन के चरित्र पर है। कुछ विद्वानों ने यह भी घोषणा की कि भाई किसी ने देखा क्या हनुमान जी को? नहीं, वो लोग विद्वान नहीं, वो मूर्ख हैं। हनुमान जी को देखा नहीं कि हनुमान जी का रूप स्वरूप एक तो भाव जगत में है और दूसरा लोक जगत में भी है, लोक साहित्य में भी है। तुलसीदास जी कहे गए, कंचन वरन विराज सुबेशा, कानन कुंडल कुंचित केशा, हाथ वज्र और ध्वजा विराजे, कांजे मून जनेऊ साजे। पूरा तो वर्णन कर दिया, उसके बाद आप अपना कलर घुसा रहे।
इतना बहुत है बनाने के लिए चित्र है विषय। लेकिन मैं इन सबसे अलग, फिर भगवान राम पर भी कुछ आपत्तियाँ आई उनके चरित्र के जो इस फ़िल्म में जैसे दिखाया गया है। मैं एक ही बात कहता हूँ, विश्व में राम कथा का उद्भव वाल्मीकि जी से हुआ। वाल्मीकि ऋषि ने राम कथा विश्व को दी। अच्छा, वाल्मीकि फ़र्स्ट हैंड वाले आदमी थे, ये भी समझिए। उन्होंने सुनी नहीं किसी दूसरे से, तीसरे से, चौथे से, ना गूगल में देखी। उनके आश्रम में तो खुद भगवती सीता रही, जहाँ राम के दोनों पुत्रों का जन्म हुआ, लव और कुश का। तो उनसे ज़्यादा प्रामाणिक और कौन होगा? तो अगर वो कहते हैं कि राम के लिए राजीव नेत्रम, हम्म, कि कमल के समान नेत्र, तो भारत के लोक मन ने माना कि भाई कमल के समान नेत्र हैं, जिसके वही भगवान के चित्र के आसपास समझा जाएगा। ऐसी कुछ मान्यताएँ होती हैं जिनसे छेड़छाड़ करना ठीक नहीं। अब मैं ये विषय क्यों लाया, इस पर तीन दिन से लगभग हर चैनल पर, हर मंच पर डिबेट हो रही है, सत्संग हो रहा है, मुंडे मुंडे मतर भिन्ना। फिर मैं क्यों? मैं सिर्फ़ एक प्रश्न के लिए लाया। मैं इस विवाद में भी नहीं पढ़ना चाहता कि राम के पाँव में चप्पल थी कि नहीं थी, सैंडल था कि नहीं था, कपक चमड़े के बेल्ट क्यों बाँध दी, उस मैं इस विवाद में नहीं पढ़ना चाहता। वो वो आ, हिंदू धर्माचार्य उस विषय पर देखें। मैं इस एक विषय के लिए लाया। अगर ये क्रिएटिविटी है, रचनात्मकता है, कलात्मकता है और उसकी आज़ादी का मसला है, अभिव्यक्ति की आज़ादी का मसला है अगर, तो मैं चाहूँगा और उसी के लिए बहस लेके आया कि ऐसी आज़ादी, ऐसी रचनात्मकता, ऐसी कलात्मकता, हे प्रभु आप विद्वान जन दूसरे धर्मों की कहानियों के साथ भी अपनाइए। मैं इस मांग को लेके आया हूँ। आपने जगत जननी माता काली को सिगरेट पीते हुए एलजीबीटी का झंडा लिए सिनेमा बना दिया। आपने महादेव को विश्वनाथ मम नाथ पुरारी त्रिभुवन महिमा विदित तुम्हारी, हम जो ये मंत्र पढ़ते रहे उनको आपने मोटरसाइकिल पर बीड़ी पीते हुए दिखा दिया। ऐसा जो कलात्मक सौंदर्य है, आपने ऐसा लग रहा है कि रावण जो है वो किसी मॉल में जाके सैलून से बाल कटा के आया है क्या?
हनुमान जी की बकरा कट दाढ़ी कर दी। भारत के लोक मन में ये दाढ़ी दूसरे चीज़ों का स्मरण कराती है। खैर, मैं पूछ रहा हूँ, हिंदू धर्म के प्रति आपका लग रहा ज़रूरत से ज़्यादा स्नेह है, इस स्नेह को थोड़ा कम कर दो। दुनिया में एक दर्जन और अच्छे खासे धर्म मौजूद हैं भैया, उन पर ऐसा क्यों नहीं बनाते हो? थोड़ी कलात्मकता वहाँ भी दिखाओ, वो लोग भी धन्य हो जाएँ, उनके अनुयायी आपके इस अद्भुत प्रकांड कलात्मकता के ज्ञान से। और नहीं अगर हिम्मत है तब फिर हिंदू धर्म के आस्था के मानविंदु कलात्मक और रचनात्मक आज़ादी के नाम पर अपमानित नहीं की जा सकते। फिर आप उसका दंड भुगतने के लिए तैयार रहिए, और अन्यथा सबके लिए वैसे बनाइए फ़िल्में। आपके पास कहानियाँ ना हो, ऐसा हो नहीं सकता। इंटरनेट पर सारे धर्मों की सारी कहानियाँ मौजूद हैं। एक बात कहे कि मैं फिर बहस में चलूँगा, एक बात बताइए, भगवान ईसा मसीह का एक चित्र विश्व भर के क्रिश्चियंस में, ईसाइयों में और गैर ईसाइयों में भी उनके भाव जगत में है। ईसा मसीह को किसी ने देखा हो, उसने फ़ोटो खींची हो, ऐसा तो है नहीं। अब उसके विरुद्ध कोई बनाएगा कुछ तो बवाल होगा। इस्लाम कहता है कि पैगंबर साहब का चित्र नहीं बन सकता। आप कलात्मक आज़ादी और रचना, अद्भुत धुरंधर रचनात्मकता के झोंक में अगर फ़िल्म बनाएँगे तब क्या होगा? सैटेनिक वर्सेज वाले जो हैं वो 27 साल बाद भी नहीं बच पा रहे अमेरिका में। सलमान रश्दी है, 40 चाकू पड़े थे अभी उनके, और जिस लड़के ने मारा वो तब पैदा नहीं हुआ था जब सैटेनिक वर्सेज आई थी। वो 23 साल का है, 27 साल पुराना केस। तो थोड़ा उधर भी बनाइए। किसी ने लिखा रावण के का जो रूप स्वरूप इस आदिपुरुष फ़िल्म के टीजर में है, उस पर किसी ने व्यंग किया कि रावण के सर पर ना मुकुट है, ना कुंडल है, ना कवच है। लग रहा है कि ये आज वाली श्रीलंका को की आर्थिक स्थिति को दर्शा रहा है, जैसी वहाँ भुखमरी है। लग रहा है कि राजा भी वहाँ का इतना गरीब हो गया। मजाक बना दिया। मेरी आज की बहस का मूल विषय ये है, ये वन लाइन, अगर ये क्रिएटिविटी है तो भाई कब तक सारा खाना एक ही बच्चे को खिलाओगे?
सारी क्रिएटिविटी एक ही धर्म के साथ क्यों कर रहे हो प्रभु? दुनिया में एक दर्जन धर्म और हैं अच्छे अच्छे, उनके साथ भी थोड़ा करो। ये मूल विषय है मेरा। डॉक्टर अशोक कैंत भी जुड़ गए हैं। अशोक जी का विशेष स्वागत, बहुत बहुत स्वागत, अभिनंदन। यति मां, मैं पहले आरंभिक टिप्पणी सबसे ले लूं एक एक। अगर ये रचनात्मकता है, क्रिएटिविटी है, तो बाकी धर्मों के साथ कि उनको ये शुभ अवसर क्यों नहीं प्रदान किया जा रहा है?
जी सर।
रामायण पर, रावण के चरित्र पर आपने बहुत शोध किया और विश्व भर में मेरे ख्याल से आपसे ज्यादा प्रामाणिक शोध रामायण पर और कहीं नहीं है। ये जो फिल्म बन रही है, इसका जो टीजर आया है और उस पर जो विवाद हुआ है, और आपका जो शोध है, जो आपका अनुशीलन है इस विषय पर, कैंत साहब बता रहे हैं कि लंका कांड और सुंदरकांड में जितने स्थानों का उल्लेख वाल्मीकि रामायण और मानस में है, वो सब स्थान आज भी वहाँ हैं। और ये बाहु, ये आदि पुरुष वाले भाई लोगों ने रावण को चमगादड़ पर बैठा दिया। बताओ भला हो क्या क्या कर रहे हैं, भगवान जाने क्या करेंगे।
नहीं, नहीं, ये
रामचंद्रन जी
जी।
मेरा एक ही प्रश्न, मैं विवाद इस विवाद में पड़ता ही नहीं कि ये रचनात्मकता की छूट होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए। मैं कह रहा हूं इतना पवित्र काम केवल इधर ही क्यों कर रहे हो, बाकी जो एक दर्जन धर्म है वो लोग वंचित हैं ऐसी विकट रचनात्मकता से, तो प्रभु थोड़ी कृपा उधर भी करें सिनेमा वाले। नहीं, जुम्मा को चुम्मा लो चाहे नहीं लो, ये विषय इतना राष्ट्रीय महत्व का नहीं, ठीक। लेकिन अगर आप हनुमान जी को ऐसा चित्रित कर देंगे, आप माता काली को सिगरेट पीते हुए एलजीबीटी का झंडा लिए दिखाएंगे, शंकर जी को मोटरसाइकिल पर, राजदूत मोटरसाइकिल पर बीड़ी पीते हुए दिखाएंगे, तो बवाल होना चाहिए। मैं कह तो रहा हूं, अगर एक मिनट एक मिनट एक मिनट रुकिए, अगर सिनेमा में काम करने वाले लोगों के पास आइडियाज की कमी है तो हमसे संपर्क कीजिए, हम भिजवा देते हैं आइडिया, बनाइए, बना सकते हैं।
सर बवाल ही हो दे, देखिए सबसे
एक सलमान रश्दी जान नहीं बचा पा रहे हैं, 27 साल पहले किताब लिखी थी, अभी भी जहां अमेरिका जैसे देश में जान नहीं बच रही, मरते मरते बच रहे हैं, सिनेमा बनेगा। उस समय अरब की स्थिति क्या थी, उस पर क्यों नहीं कोई सिनेमा बनता है? बनना चाहिए ना। मैं फिर कह रहा हूं, सारा घी एक ही बच्चे को खिलाओगे, बाकी को भी खिलाओ। मैं तो प्यार मोहब्बत बांटने आया हूं। ये क्या मसला है भाई?
क्या कोई ईसा मसीह को आ, हेट लगाए, टाई बांधे, लाल शर्ट और हरी पैंट पहने दिखा सकता है? बीड़ी छोड़ो, बीड़ी हट माइनस कर दो, इतना भी दिखा सकता है क्या? क्या दुनिया के तीसरे जो दूसरा सबसे बड़ा धर्म है उसके बारे में तो कुछ भी बनाया जा सकता है क्या? क्या महात्मा बुद्ध को बुलेट मोटरसाइकिल पर बीड़ी पीते हुए दिखाया जा सकता है? पूजा मिश्रा जी, मसला वही, रामायण हमारे लिए किताब नहीं है, जो नई पीढ़ी समझती उस भाषा में कहूं होली बुक है रामायण हमारे लिए, ठीक। तो जैसे दूसरी होली बुक में कोई छेड़छाड़ नहीं हो सकती, कॉमा फुल स्टॉप का भी नहीं बदला जा सकता दूसरी पवित्र किताबों में, ठीक, वैसे ही हमारे लिए रामायण में जो लिख दिया गया वो अंतिम हो जाना चाहिए, नहीं। और अगर सब में करना है तो फिर अखाड़े में उतरो खुले हम, नहीं फिर तो एक दर्जन बड़े धर्म अभी बाकी हैं। ये क्या तमाशा हो रहा है भाई? सरकार भी ढुलमुल रुख रखती है। आप झेल पा, मैं मान लीजिए कल कोई ऐसा खाड़कू उतरे आया जिसने अरब पर बना दिया एक छोटा सिनेमा, उसका शॉर्ट फ़िल्म ही बना दी, आप झेल पाओगे? आपसे मतलब आपकी पार्टी की सरकार झेल पाएगी? एक जरा सा बवाल हुआ था, क्या सारे देशों ने क्या कैसा बवाल मचा दी मचा था, देखा था ना आपने?
देखा।
है दुनिया भर के इस्लामिक देश एक साथ खड़े हो गए थे और क्या परिस्थिति निर्माण हुई थी। ये क्यों क्यों करा रहे हो ऐसा भाई? कहीं काली माता को एलजीबीटी का आंदोलन में शामिल बता देते हो सिगरेट पीते हुए, कहीं महादेव को बीड़ी पिलाते पिलाते हो, कहीं ऐसा दृश्य करते हो, क्या तमाशा है? क्या सरकार नख शिख विहीन है, नाखून और दांत नहीं उसके पास? हमने तो ऐसी सरकार चुनी थी इस भारत ने। ऐसे लोग सेंसर बोर्ड में भारत में नहीं होने चाहिए, किसी और ग्रह में हो उनको वहां मेंबर बना दीजिए, यहां नहीं चलेंगे भाई ये लोग। ये खुदा हो गए क्या सेंसर बोर्ड के मेंबर ही पा गए तो क्या बेच रहा है सेंसर बोर्ड? अरे भारत के मन के सेंसर को समझिए, सरकार पलट जाती है, ताज उतर जाते हैं सर से। सेंसर बोर्ड, सेंसर बोर्ड क्या बेचेगा? ये नहीं चलेगा भाई। यतिमा एक ही एक एक दिन का रोना नहीं है ये, ये आक्रोश एक दिन का नहीं है इस सिनेमा को देखकर। ठीक है भाई, ऐसे बाल क्यों कर दिया, ऐसे गाल क्यों कर दिया, ये मसला नहीं। मसला ये मन पुजारी दुष्ट दिखाया, ठीक, जो खलनायक सिनेमा में दिखाया वो टीका जरूर लगाए है, ठीक, आप समझिएगा, टोपी लगाए वाला दुष्ट नहीं दिखाया आपने कभी, खलनायक कोई बनाया नहीं? क्यों डर लगता है? कलात्मकता वहाँ नहीं लाओगे? मंदिर में व्यभिचार दिखा देंगे आप सिनेमा पर, लेकिन मस्जिद में मौलवी साहब ने एक छोटे बच्चे के साथ अप्राकृतिक दुष्कर्म कर दिया, वो वो वो, वो कभी नहीं फिल्माएँगे क्या आप?
नहीं हम।
ये जो क्रिएटिविटी के नाम पर जो ये हो रहा है भाई, इसको कैसे इनहेल किया जाए, कैसे इसको पचाया जाए? एक बात और कहूं, ये खासतौर पर रामचंद्रन साहब के संज्ञान में बात रहनी चाहिए और मानवी के संज्ञान में रहनी चाहिए। पता नहीं आप लोगों की जानकारी है कि नहीं, अकबर के समय जो लोग हिंदुस्तान आए और उन लोगों ने जो अकबर के बारे में लिखा उससे प्रामाणिक तो कुछ नहीं हो सकता। अकबर माइथोलॉजिकल करेक्टर नहीं, वो तो हिस्टोरी हिस्ट्री का करेक्टर है, ठीक। मुगल सल्तनत में के बादशाहों में सबसे कुरूप था अकबर, एक पैर भी खराब था, लंगड़ा के चलता था, क्या? और उसके और तमाम शौकों के बारे में लिखा, बड़े बीभत्स किस्म के शौक थे, क्या? लेकिन हमने मुगले आजम बनाई तो पृथ्वीराज कपूर को लिया ना, जिनकी मूछें ही राणा सांगा जैसी थी उस फिल्म सिनेमा में, है? और अकबर नाट्य कद का लंगड़ा था, क्या? वहाँ इतना ख्याल रख रहे हो अकबर के लिए भी, और यहाँ भगवान राम से मजे लेने की कोशिश करोगे, ये नहीं चलेगा। जब चल गया तो चल गया, अब नहीं चल सकता। और जो चलाने की कोशिश करेंगे, अगर वो राजनीतिक लोग हैं तो उनकी दुकान बंद हो जाएगी, सत्ता में है तो वनवास में चले जाएँगे, जान लीजिए। अगर गलत फहमी में है तो वैसा हो जाएगा। और सिनेमा वाले हैं वो भुगतेंगे ही, सौ दो सौ पांच सौ करोड़ रुपया लगेगा, डूब जाएगा, समझ आ जाएगी अगली बार से नहीं बनाएँगे। मानवी तनेजा, ठीक बात है ना? अकबर का प्रामाणिक चित्रण ये है, नाटा, काला, लंगड़ा, और हमने कैसा बनाया? अनारकली सलीम मरने नहीं देगा, हम जीने नहीं देंगे। नहीं, रामचरित मानस से बहुत पहले सारी राम कथाओं में सबसे पहले वाल्मीकि की राम कथा आई, वाल्मीकि रामायण। ठीक, वाल्मीकि रामायण सबसे प्रामाणिक ग्रंथ है, मैंने शुरुआत में कहा मानवी थी नहीं तब, ठीक, क्योंकि वहाँ फर्स्ट पर्सन में वो खुद देख भी रहे थे, माता सीता वहीं उनके आश्रम में रही। वाल्मीकि रामायण में हनुमान जी रावण के बारे में क्या कहते हैं वो सुनना चाहिए, वो पढ़ना चाहिए, वहीं से एक फ्रेम बनेगा ना। ना समझे की बात, ये नहीं चलेगा। रामचंद्रन जी, मैं वही बार बार वो कह रहा हूँ, इतने अच्छे अच्छे प्लॉट हैं अरब के देशों में, उस वक्त क्या हो रहा था, जब इस्लाम जन्म हो रहा था, कभी आप लोगों की चेतना उधर नहीं गई कि कुछ बना दें जोरदार, दुनिया भर में बिक जाए। नहीं, उन्होंने इस मामले को बड़ा ठंडा ठंडा कूल कूल चिल बना दिया, चिल करो कि काय को हल्ला मचा रहे हो, जनता देख लेगी। मैं कह रहा हूं ऐसे ही जनता के देखने के लिए कुछ उधर और बना दो। बारह रिलीजन है विश्व में प्रोमिनेंट, छोटों की बात नहीं करो, प्रोमिनेंट, ऐसा बना दो ना चिल मार के, कूल डूड करके बना दो, फिर जनता तय कर देगी जो होना होगा, नहीं होगा नहीं होगा, नहीं देखेंगे, है ना। अशोक जी, आज तक ऐसी हिम्मत करने वाला मुझे नहीं मिला पूरे विश्व में।
जी। देखिए देखिए सर अ, अमिताभ जी मैं ना मानवी जी की बात सुन रहा था अभी, तो इन्होंने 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 जो बात
कहानी सब जानते हैं, कहानी सब जानते हैं, लेकिन उस पर सिनेमा नहीं बनाएंगे, बनाएंगे भाई। क्यों? ये जो पिक एंड चूज है ना, ये नहीं चलेगा। मैं सिर्फ इसी के लिए बहस करने आया, बाकी के लिए बहस तीन दिन से लोग कर चुके, क्या दिखाया क्या नहीं दिखाया, आपकी स्क्रिप्ट खराब है ये तय है। मैं उस बहस में के लिए नहीं, मैं सिर्फ इसलिए आया, पिक एंड चूज नहीं चलेगा। मिथकीय के जो फिक्शनल करेक्टर उनको छोड़िए, जो हिस्ट्री के करेक्टर हैं जिनका रिकॉर्ड मौजूद है, बाबर से लेकर और आखिरी तक मुगल बादशाह में शायद ही कोई बचा, उसके लिखित प्रमाण है। सब नरभोगी थे, पुरुष भोगी थे। किसी ने दिखाया? क्यों नहीं दिखाया? क्यों नहीं बताया? इतने सिनेमा बनाए उन पर, मुगल आजम, जहां आरा, फलाना आरा, ताजमहल, सीता महल और कुतुब मीनार, क्या क्या बना दिए सिनेमा, क्यों नहीं दिखाया? ये धूर्तता नहीं चलेगी, ये प्रपंच नहीं चलेगा। चल गया होगा जब तक चल गया होगा। दिलीप चौहान, मेरी आपत्ति इस पर है, सच दिखाने का मादा है तो सब सच दिखाओ और सबके बारे में दिखाओ। मसला वही, हम मैं इसको जो अनिल पंडित ने कहा हिंदुत्व, मैं उस शब्द को थोड़ा और मॉडिफाई करता हूं। मैं कहता हूं भारत के मन के खिलाफ, ठीक, भाजपा आज है कल नहीं रहेगी, कांग्रेस आज है कल नहीं रहेगी, पार्टियां आएंगी जाएंगी, सत्ता बनेगी बिगड़ेंगी, लेकिन देश चलता रहेगा।
जी जी।
देश तब भी था जब कोई नेता नहीं था, ठीक है, इसलिए ये गलतफहमी तो दिमाग सब दूर कर लो।
जी जी। बिल्कुल सही बात है आपकी।
जो भारत के मन को मंजूर नहीं, वो बात बार बार क्यों की जा रही है बॉलीवुड में? और उसके बाद फिर जो उनके प्रतिनिधि आते हैं, चाहे मानवी जैसे हमारे बहनें हों नई पीढ़ी की, वो लोग एक ही, चूंकि अभी उन्होंने दुनिया उनको देखनी शेष है, तो उनके पास जितने सीमित तर्क है उसके आधार पर कहते जी सेंसर बोर्ड ने पास किया। ये चीज हमारे लिए थोड़ी खराब, हमारे वोट से चलने वाली सरकार, भारत के वोट से चलने वाली सरकार भारत के मन के खिलाफ कैसे जाने की अनुमति किसी को दे सकती है? ये भारत के मन के खिलाफ है भाई। देश में इतनी स्टोरीज पड़ी हैं जिन पर सिनेमा बने तो ब्लॉकबस्टर हो जाए, लेकिन कोई जाने नहीं चाहता।
बिल्कुल।
क्या क्यों नहीं जाना चाहता भाई?
नहीं, मैं मैं आपके माध्यम से मांडवी जी को एक अ, रामायण के बारे में बताना चाहता हूँ।
ये ये स्टोरी, ये बताओ, ये स्टोरी छोटी है क्या? ये स्टोरी छोटी, एक मिनट, एक मिनट, कैसा ये स्टोरी छोटी, इसके लिखित साक्ष्य हैं कि नादिर शाह जब आया तो दिल्ली कैसे रक्त से नहा गई? क्या लाशों के ऊपर चलना पड़ा लोगों को?
जी।
ठीक, इस पे सिनेमा क्यों नहीं बना?
जी जी बिल्कुल बिल्कुल।
बनना चाहिए, लोग जाने।
इस पे बनाए, इसमें बनाएँगे नहीं तो <laughs> ये तो एक एक तरह का सिनेरियो चल रहा है।
कृष्ण में कृष्ण का मंदिर कैसे तोड़ा गया, कैसे कृष्ण की मूर्ति ले जाके मस्जिद की सीढ़ियों में दफनाई गई, उस पर सिनेमा नहीं बना कभी।
एक तरह का ये सिनेरियो
छोटी खबर है क्या, छोटा प्लॉट है क्या?
उस
मैं फिर बुनियादी बात पर आता हूं, लंबी चौड़ी कहानी की जरूरत नहीं। मैं कह रहा हूं आपने सौ फिल्में बना दी, ठीक,
जी। जी जी।
अब एक उधर वाले के लिए भी बना लो, वो लोग वेटिंग में बैठे कब से इंतजार कर रहे हैं कि कोई क्रिएटिव आए। वो लोग रो रहे हैं, परेशान हो रहे हैं कि क्रिएटिव भेजो, क्रिएटिव भेजो, हमारे ऊपर भी सिनेमा बनाए, हमारी भी स्टोरी आए, क्यों नहीं बनाते हैं? मैं ये बहस लेके आया हूं, लड़ रहे वो लोग आपस में। हम ये चाहेंगे कि भारत के मन का ख्याल, ठीक, शुरुआत में मैंने एक बात को कहा था कि मन में जो चित्र होता है वो कभी ऑल्टरेशन में नहीं जाता, छपा हुआ चित्र ऑल्ट्रेशन में हो जाएगा, मूर्ति में ऑल्ट्रेशन हो जाएगा।
नहीं जाता।
हालांकि यहां बहुत महीन बात करने का अर्थ नहीं, क्योंकि टीवी वो माध्यम नहीं, जैसा कैंथ साहब कह रहे थे, तब कैंथ साहब बहुत विद्वान आदमी है, है?
जी जी।
ए टीवी इसका माध्यम नहीं, उतनी गंभीर बात कहां कौन समझेगा। हमारे यहां जो राम पंचायत है, राम दरबार जिसको कुछ बोलते हैं, राम पंचायत बेसिकली शब्द है, जिसमें राम, सीता, हनुमान जी, लक्ष्मण और शत्रुघ्न और भरत के भी चित्र मूर्तियां आती हैं। वो शायद जानकारी नहीं होगी, या हो तो यति माँ को हो, या कैंथ साहब ने बहुत शोध किया तो उनको होगी। हमारे पुराणों में, स्मृतियों में उसका मेजरमेंट दिया है, उसका स्थान दिया है कि हनुमान जी की मूर्ति भगवान के कहाँ होगी स्थापित, राम दरबार में, और भगवान के वक्ष से नीचे हनुमान जी की मूर्ति रहेगी।
हनुमान जी बिल्कुल बिल्कुल।
माता जानकी कहां विराजित होंगी, उनका वर्ण रंग क्या है, वो भी शास्त्रों ने बताया। ऐसा तो नहीं हवा हवाई चल रही है कोई, लेकिन अब ना समझो के बीच में कहा वो बहस में मैं नहीं पढ़ना चाहता, ठीक है ना।
जी।
वो अभी यह विषय नहीं, ये धर्म चर्चा होगी तो कभी बताऊंगा कि राम दरबार में हमारे ऋषियों ने क्या व्यवस्था दी थी कि कैसा राम दरबार बनेगा। ऐसा नहीं कि कोई भी मूर्ति ला कहीं भी खड़ी कर दो।
नहीं।
एक, एक इस विषय पर कभी सोचा नहीं गया। हमारे यहां कहा गया स्त्री जो है वो वामांग में रहती है, ठीक, इसीलिए उसका नाम वामा भी है, एक नाम वामा भी है पत्नी
वाह।
दो दो मिनट बस मैं ऊपर एंड कर रही हूँ, दो मिनट।
का, ठीक। तो लेकिन जितनी देव मूर्तियों में आप देखेंगे देवियां, चाहे भगवान भगवान शंकर के साथ भवानी पार्वती या राम जी के साथ माता सीता, वो बाएं नहीं है दाएं हैं।
जी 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 जी। माँ सीता दाएं।
कभी सोचा क्यों? क्यों?
सिनेमा वाले नहीं समझेंगे। हमने इसलिए दाएँ रखा क्योंकि दायां इस दिशा माँ के लिए है, उनकी इंडिविजुअल आइडेंटिटी है हमारे लिए, वो माँ है, इसलिए हमने उनको दाएँ रखा, नहीं तो बाएँ नहीं रखते। तो ये लिबर्टी किसी को भी दे दे कि चाहे जहाँ जाओ कर लो। भारत के मन को समझने वाले लोग सेंसर बोर्ड में हो, ये बात सरकार तक कब पहुंचेगी और कैसे पहुंचेगी? मनोज ने इसी विवाद के बाद से अपने नाम के आगे शुक्ला लगा लिया और दोनों हाथ जोड़ के इमोजी लगा दी। तो हम जानते हैं, हमको मालूम है जन्नत की हकीकत क्या है, दिल को बहलाने के लिए गालिब ख्याल अच्छा है। शुक्ल जी लगा दिया, पहले मुंतशिर थे, अब समझ गए कि मुंतशिर से काम नहीं चलेगा। मनोज मुंतशिर शुक्ला, ये पर अर्थ परिवर्तन आएगा, आज नहीं कल आएगा, लेकिन आएगा। मैं एक घंटे की बहस के बाद भी इस बात को नहीं समझ पाया, डॉक्टर अशोक कैंथ जैसे विद्वान व्यक्ति हमसे जुड़े, फिर भी भारत में हिंदी सिनेमा जितने बने फिल्में, उनमें सब में जो खलनायक दिखाया गया अधिकांश में, वो तिलक जरूर लगाया। क्यों भाई? टोपी वाला क्यों नहीं दिखाया आपने? वो समझ नहीं थी क्या? लल्लू थे इसलिए सब याद नहीं आया? नहीं, आप धूर्त हैं, मेरा आरोप है आप धूर्त हैं, आप मक्कारी करना चाहते हैं, आप भारत के मन के साथ आघात करना चाहते हैं। ऐसे झूठे लोगों को बर्दाश्त नहीं कर सकते ना। वो हो गया, वक्त बीत गया। उदारवाद के नाम पर यह नहीं हो सकता। मैंने एक प्रामाणिक उदाहरण दिया, हुमायूं बाबर से लेकर और रंगीले शाह रंगीले तक सब नरभोगी थे। मुगल बादशाह, किसी ने सिनेमा क्यों नहीं बनाया? क्या इनके ये, ये स्त्री के साथ साथ ये पुरुष के साथ भी रुचि रखते थे? क्यों नहीं बनाया? क्यों नहीं बनाया? कोई भाई का लाल बनाएगा? भगवान ईसा मसीह का प्राकट्य कैसे हुआ, कभी उस पर सिनेमा बनाते? हम लोग जैसे कम समझदार लोग भी जानते कैसे हुआ। यूट्यूब खाली क्यों है? दुनिया का दूसरे विशालता में दूसरे आकार का जो धर्म है उसके बारे में तो यूट्यूब में कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है। अरे कुछ बताओ, रोशनी डालो प्रभु, आप लोग ज्यादा विद्वान हो गए। आप रावण का बकरा कट, हेयर कटिंग समझ गए? कौन से नंबर का वो लगाया था ट्रिमर, देखना पड़ेगा। सैलून वाले से पूछेंगे भैया बाबर रावण टाइप बाल काट दो, नया ट्रेंड चल जाएगा। हनुमान जी की बकरा दाढ़ी आपको समझ आती है, वहाँ का नहीं समझ आता। ये नहीं चलेगा। रावण की पक्षधरता का प्रश्न नहीं, प्रश्न है, आप सनातन संस्कृति के मान बिंदुओं की कथाओं के साथ ये छेड़छाड़ करने की हैसियत कैसे बन, मानते हैं अपनी? मैं भी शब्द का प्रयोग करूँगा। आप सारी अभिव्यक्ति की आज़ादी वहाँ तक है किसी की भी, जहाँ तक मेरी नाक नहीं शुरू होती। मेरी नाक से आपकी आज़ादी टकराएगी तो ठीक नहीं ना। संविधान भी यही कहता है। यह रास्ता ही गलत है। ओ माई गॉड सिनेमा बना था, वैसा सिनेमा दूसरे के लिए नहीं बनाया, कभी मस्जिद के लिए बना दो यार। मुंबई में मस्जिद नहीं है क्या? बनाया कभी आपने? हर तीसरे चौथे दिन अखबार में खबर छपती है कि फला मस्जिद में मौलाना साहब ने फला बालक के साथ दुष्कर्म कर दिया, छपती है। कभी उसी पर कोई फ़ाइल बना देते? नहीं बनाई। क्यों? क्यों नहीं बनाते हो भाई? ये धूर्तता नहीं चलनी चाहिए। सरकार अपनी भूमिका का निर्धारण करे, राजनीतिक लोगों को भी अपनी भूमिका का निर्धारण करना होगा। राजनीति बहुत तो सुधर गई, थोड़ी बची है वो और बाकी भी सुधर जाएगी। बहुत तो सुधर गई। तिलक लगाने में लोगों को शर्म आती थी, चार खाने का गमछा डालने में गर्व महसूस होता था, उतना सुधार तो हो गया। गमछा डालो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन तिलक लगाने में शर्मिंदगी कैसी? मंदिर जाने में शर्मिंदगी कैसी? मंदिर जाने में जिनको शर्म आती है उनको हिंदुस्तान में फिर, और हिंदू है तो फिर हिंदुस्तान में वो शासन की आकांक्षा क्यों रखते हैं? अब लोगों को कपड़े के ऊपर जनेऊ पहन के जाना पड़ रहा है, अंदर नहीं। ये भारत की सामूहिक चेतना का प्रताप है। मैं इसको भाजपा का प्रताप नहीं कहूँगा ना, ये भारत ने सबको सुधार दिया। क्या आप ऐसे मान बिंदुओं के साथ छेड़छाड़ नहीं कर सकते? और दूसरा, मैंने सरकार की भूमिका का निर्धारण अच्छे से किया अपनी सामर्थ्य भर। दूसरी बात मैं यति मां से कहूँगा, ठीक बात कही हमारे मित्र अनिल पंडित ने, आपको सिर पर बैठा के घूमता है हिंदू समाज, सोने के चांदी के सिंहासन आपको दिए, जो कमर में चाबी घूसे रहते हैं आप लोग बक्से की, उसमें करोड़ों रुपया है। मरने के बाद भी कमरा खुले तो तीन चार करोड़ निकल आता है कैश।
बाबा के उसमें कमरे में निकल आता है ना। सैकड़ों बीघा ज़मीन है, पचासियों अत्याधुनिक गाड़ियाँ हैं, दो दो ढाई ढाई करोड़ की, और क्या दें आपको, प्राण दे दें आपके लिए, आपको प्राण दे दें अपने, तब आप सनातन धर्म की रक्षा के लिए, भारतीयता की रक्षा के लिए सड़क सड़क पर निकलेंगे, तब निकलेंगे, तब तक आनंद में रहेंगे। चंदन का कक्ष, वातानुकूलित कक्ष, डनलप का गद्दा और उस पर विराजमान है, निकलेंगे नहीं। ध्यान रखिए, ये बात मैंने एक बार, अब तो रहे नहीं, ब्रह्मलीन हो गए पूज्य स्वरूपानंद जी महाराज, उनसे कहा था, मैंने कहा था महाराज मेरी बात लिख लीजिए, मठों मंदिरों से अगर नहीं निकले और राजा की तरह रहने की आदत के अभ्यस्त बने रहे तो वो समय दूर नहीं जब लोग आपका विकल्प ढूंढ लेंगे, विकल्प ढूंढ लेंगे। आदि शंकर ने जो व्यवस्था दी वो व्यवस्था राजा की तरह रहने की नहीं है, वो परिव्राजक की तरह घूमने की थी, परिव्राजक की तरह घूमने की थी। मैंने उनसे कह दिया था स्वरूपानंद जी महाराज से कि महाराज कश्मीर हो आओ, आपके चरण कमल पड़ेंगे तो त्रिविध ताप से मुक्त हो जाएगी कश्मीर की धरती, दैहिक दैविक भौतिक तापा। तो नाराज हो गए मुझसे, बोले अग्निहोत्री हमको मरवाना चाहता है, बताओ कैसी बात कर रहा। तो मैंने यही रसमलाई खाओगे क्या प्रभु? अरे निकलो थोड़ा देखो, आपको काहे का मोह प्राण का? प्राण का मोह अग्निहोत्री को होना चाहिए, रामचंद्रन को होना चाहिए, दिलीप चौहान को होना चाहिए, अशोक जी को होना चाहिए। अपना पिंडदान करने के बाद संन्यास होता है, अपना पिंडदान करने के बाद। यति जी, ये आप मुझसे बेहतर जानते हैं। पिंडदान करने के बाद अपना नाम, कुल, गोत्र सब पुनर्जन्म कहा हमने सन्यास को, पुनर्जन्म। आप किस बात से भयभीत हैं? सारी ज़िम्मेदारी नरेंद्र मोदी की है क्या? क्या मोदी ही भारत हो जाएँगे फिर? शंकराचार्य की कुर्सी पर भी वो, प्रधानमंत्री की कुर्सी पर भी वो, सब उन्हीं के जिम्मे लगा देंगे? तो आप झंडा फहराएँगे क्या? क्या करेंगे? ये तो प्रश्न है ना। एक हमारा शासक है, दूसरा हमारा मार्गदर्शक है। हमें दोनों सक्रिय चाहिए, हमें दोनों चेतना संपन्न चाहिए, दोनों भारतीयता के लिए प्राणपण से खड़े चाहिए। संत भी, समाज भी, सत्ता भी, सिंहासन भी।
मैं कहता हूँ तराजू बराबर रखिए, मैं कभी नहीं कहता कि इधर वालों की तरफ़ झुका दो, नहीं, लेकिन यह भी बर्दाश्त नहीं होगा कि तराजू दूसरी तरफ़ झुका जा रहा है और इधर वालों को आपने हुक पे टांग दिया, यह भी नहीं चलेगा। एक दृष्टि रखिए, समान दृष्टि रखिए। जितने लोग क्रिएटिव के चाचा बन रहे हैं उन सबको चुनौती है, उन विषयों पर फ़िल्म बना के लाइए। चलिए छोड़िए फ़िल्म सेंसर बोर्ड छोड़िए, आप यूट्यूब पे ही डाल दीजिए बना के एक वीडियो, हम मैं मान लूँगा कि आप में साहस है। गाल बजाना बहुत सरल है मित्र, गाल बजाने वालों को इतिहास ध्यान में नहीं रखता, इतिहास राणा प्रताप को ध्यान में रखता है। धन्यवाद।